Zero one unit seven cooperative learning. Cooperative learning यानी कोऑपरेट करके मिलजुल के जो काम करता है, ये कैसे चलता है? Cooperative cooperative learning activities require student to work together in small groups to complete a project or activity operating as a team to help each other succeed. तो Cooperative Learning ये है कि जो बचपन में हमें स्कूल में भी मैथ में जो है ना ख़ासतौर पे ग्रुप बनाए जाते थे, वो उस तरह की जो एक्टिविटीज़ होती हैं कि स्टूडेंट्स को इकट्ठे बैठा के उनको एक ही प्रोजेक्ट देना और उस एक्टिविटी पे काम करना। यूनिवर्सिटी में जैसे असाइनमेंट वगैरह देते हैं तो उसके लिए जो है ना कॉमन गोल के लिए कॉमन गोल के लिए जब एक ग्रुप ऑफ पीपल जो है ना इकट्ठे होते हैं टुगेदर तो वर्क करते हैं तो उसको टीम कहते हैं। तो ये फिर <coughs> एज अ टीम जब वर्क करेंगे ये Cooperative Learning है। Cooperative Learning की अब आर्ट्स एंड न्यूमैन ने क्या डेफिनेशन किया? Cooperative Learning is defined as small group of learners के छोटा ग्रुप सीखने वालों का working together as a team to solve a problem, complete a task or accomplish a common goal. तो लोगों को छोटे से जो सीखने वालों का ग्रुप होता है जो टीम बना के एक इकट्ठे तो एक एक ही प्रॉब्लम पे काम करते हैं या एक टास्क को मुकम्मल करते हैं या एक कॉमन गोल के लिए जो वर्क करते हैं उसको Cooperative Learning कहते हैं। Cooperative Learning is the process of breaking a classroom of students into small groups so they can discover a new concept together and help each other learn. तो Cooperative Learning जो है ना वो एक प्रोसेस है जिसमें क्लास को जो है ना छोटे छोटे ग्रुप्स में ब्रेक किया जाता है ताकि जो है ना वो इकट्ठे होके कोई नया तरीका, कोई नया कंसेप्ट इकट्ठे किसी टॉपिक पे जो है ना वो ढूंढें और उसको डिस्कवर करें, उसको खोज करें। The idea of Cooperative Learning has been around for decades. तो Cooperative Learning का डिकेड से यानी वो दहाइयों से चल रहा है क्योंकि teachers but it never got to the same prominence as blended learning or differentiated instructions. तो लेकिन इंस्ट्रक्शन या उस तक तो नहीं पहुंच पाया, लेकिन फिर भी ये डिकेड से चल रहा है क्योंकि ये नेचुरल है कि जब ह्यूमन देखें जब हम एक बंदे से काम नहीं होता तो दूसरा साथ लगा देते हैं या दो बंदे जो है इकट्ठे काम करना या तीन इकट्ठे करना शुरू करते हैं। तो इस तरह ये Cooperative Learning का जो है बरसों से जो है ना वो दहाइयों से जो है वो कंसेप्ट है, <coughs> लेकिन ये इतना जो है ना वो पॉपुलर नहीं हुआ। अब Cooperative Learning is a successful teaching strategy in which small teams, तो ये एक सक्सेसफुल टीचिंग स्ट्रेटजी है टीचर की जो है ना ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है जिसमें वो स्टूडेंट्स को जो है ना स्मॉल टीम में डिवाइड करता है और each with students of different levels of ability, जिसमें जो है ना स्टूडेंट डिफरेंट एबिलिटीज़ के देखे जाते हैं। एक फॉर एग्जांपल जो आप कहते हो लीडर के मॉनिटर बना दिया उसका कि ये आपको समझाएगा अगर नहीं आएगा। Use a variety of learning activities to improve their understanding of a subject. तो वैरायटी ऑफ जो है ना एक्टिविटीज़ जिसमें होंगी स्टूडेंट करेंगे ताकि जो है ना उनकी अंडरस्टैंडिंग उस सब्जेक्ट जो है ना इंप्रूव हो। Each member of a team is responsible not only for learning what is taught but also for helping teammates learn. तो ये सिर्फ इसलिए नहीं है कि जो है ना वो टीम का हर जो है ना बंदा वो सीखे या वो, बल्कि वो सिर्फ सिखाएगा भी और साथ में सीखेगा भी, ठीक है। Thus creating an atmosphere of achievement, तो ये इससे जो है ना वो एक अचीवमेंट का एटमॉस्फेयर कायम होगा। Student work through the assignment until all group member successfully understand complete. तो स्टूडेंट जो है ना वो उस वर्क पे जो उस असाइनमेंट पे काम करेंगे जो उनको प्रोजेक्ट मिलेगा, तो जब तक कि वो कामयाब नहीं हो जाते, सक्सेसफुली अंडरस्टैंड नहीं कर लेते। तो Cooperative Learning का ये बहुत बड़ा फ़ायदा है कि टीम में टीचिंग स्ट्रेटजी बेहतरीन टीचिंग स्ट्रेटजी है, क्योंकि अगर नहीं समझ आ रही स्टूडेंट्स को बार बार आपके समझाने तो फिर आप ग्रुपिंग सिस्टम करते हो, जो है ना टीम्स बना लेते हो। उसमें डिफरेंट जो है ना एबिलिटीज़ के जो स्टूडेंट्स होते हैं, कुछ लायक होते हैं, कुछ नालायक होते हैं, कुछ डल यानी कुछ अच्छे होते हैं। मैथ फॉर एग्जांपल मैथ में मोस्टली होता है, क्योंकि मैथ बहुत कम लोगों को समझ आती है, तो वो फिर एक जो जिसको सम, समझ आ जाती है जल्दी वो बिठा देते हैं आप, और साथ दूसरे तो वो फिर हो जाती है उस तरह लर्निंग आसानी से हो जाती है। Why cooperative learning? Cooperative learning ही क्यों? Cooperative learning enhance students learning by, तो Cooperative Learning जो है ना स्टूडेंट्स की जो है ना सीखने को इंक्रीज़ करती है, बढ़ाती है। Providing a shared cognitive set of information between student. तो स्टूडेंट्स के दरमियान ज़ाहिर सी बात है जब कहते हैं कि डिफरेंट आइडियाज़ होंगे तो हो सकता है चीज़ें ईजी हों, कि कई दफ़ा जो है ना वो बड़ा बंदा समझा रहा हो तो स्टूडेंट को नहीं समझ आती, लेकिन जब अपने बराबर का बंदा समझाए तो वो जल्दी समझ आती है। और वैसे भी जो है ना इब्राहिम लिंकन ने कहा था कि जब हमारे पास अगर एक पिनी मेरे पास हो, एक पिनी तुम्हारे पास हो, तो हम एक एक पिनी शेयर करेंगे तो वो एक ही पिनी हमारे पास रहेगी। लेकिन अगर एक आइडिया आपके पास और एक मेरे पास हो तो हम ये एक एक आइडिया शेयर करेंगे तो हमारे पास दो दो आइडियाज़ हो जाएंगे। तो ये फिर जो है ना वही बात है कि कॉग्निटिव जब वो जानती स्किल्स शेयर करेंगे तो जो है ना ज़रूर फ़ायदा होगा। Motivating student to learn the material, तो ये मोटिवेट करता है क्योंकि जब अपने जैसे स्टूडेंट समझा रहे हो तो बंदा कहता है कि अगर ये कर सकता तो मैं भी फिर <coughs> कर ही सकता हूँ। Ensuring that student construct their own knowledge, तो इसमें इंश्योर होना चाहिए कि स्टूडेंट जो है ना खुद का नॉलेज जो है ना वो अपने लिहाज से कंस्ट्रक्ट करें, अपने लिहाज से जो है ना उसको एक नया जो है वो तामीर करें। प्रोवाइडिंग फॉर्मेटिव फीडबैक, तो फॉर्मेटिव जो फॉर्मेटिव जो है ना उनको जो है ना वो फीडबैक दें। Developing social and group skills necessary for success outside the classroom, तो तो ये उससे जो है ना उनके अंदर ऐसी स्किल्स भी पैदा हो जाती हैं कुछ स्टूडेंट्स के अंदर के लीड करने की, और जो है ना वो उनको आगे लाइफ में भी काम देती हैं क्लासरूम के बाहर भी। Promoting positive interaction between members of different cultural and socio economic groups, तो ये पॉजिटिव इंटरेक्शन जो है ना डिफरेंट ग्रुप और कल्चर और सोशियो इकोनॉमिक के दरमियान आता है कि उसमें एक टीम में फॉर एग्जांपल डिफरेंट किस्म के लोग हैं, अमीर हैं, गरीब स्टूडेंट है, अमीर स्टूडेंट है, तो वो फिर जो है ना उनके दरमियान बड़ा जो है ना वो इंटरेक्शन आता है। फिर कल्चरली कुछ लोग डिफरेंट होते हैं तो वो भी फ़ायदेमंद है। अब बेनिफिट्स क्या हैं Cooperative Learning के? It promote self esteem and make feels better about themselves school and other. तो ये जो है ना सेल्फ एस्टीम्स और बेहतरीन जो है ना वो बंदा बेहतर महसूस करता है जो स्टूडेंट्स, तो स्कूल्स एंड अदर स्कूल में और बाहर उससे फिर।
It promotes higher achievement तो ये प्रमोट करता है कि हायर अचीवमेंट के लिए डेवलप करता है सोशल स्किल इंक्लूडिंग लिसनिंग फिर taking turns conflict resolution skills leadership skills and team work skill तो ये फिर जो है ना टीम वर्क करने में हेल्प करता है स्टूडेंट में प्रमोट करता है, फिर उनमें लिसनिंग के पहले बात सुनो, फिर अपनी बात कहो, अपनी टर्न का इंतज़ार करो तो इस तरह की जो है ना वो टीम में ये जो जो आपके अंदर जो जो एबिलिटीज़ जो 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 है ना वो खुशियात करेक्टरिस्टिक्स डेवलप होती हैं स्किल्स डेवलप होती हैं, वो सारी एक Cooperative Learning में डेवलप होती हैं। लीडरशिप की स्किल या टीम वर्क की स्किल फिर जो है ना मिलजुल का काम करने की टुगेदरनेस और फिर इस तरह चीज़ें। It teach to cooperate with others and do their best तो ये ऐसा ही है कि मिलजुल के काम करें, वो कहते हैं इत्तेफाक में बरकत है। यूनिटी is strength तो इस तरह जो है ना वो <coughs> फिर जो है ना ये सिखाता है कि आप जो है ना वो मिलजुल के काम करो और अपने बेस्ट काम करो। It welcomes to benefit from their classroom knowledge and thoughts तो ये जो है ना फ़ायदा देता है बेनिफिट देता है फ्रॉम their classmates classmates को कि वो अपना नॉलेज और थाट्स को जो है ना इम्प्रूव करें, सीखें। It protects less capable from impossible challenge तो ये प्रोटेक्ट करता है जो इतना जो स्टूडेंट अच्छे नहीं होते उस सब्जेक्ट में तो उनके लिए जो इम्पॉसिबल चीज़ें होती हैं, उनसे भी वो उन्हें बचाता है और उनके लिए मीनिंग उनके लिए जो है ना वो कुछ ना कुछ रास्ता निकालता है, उनके लिए अंडरस्टैंड करना ईजी हो जाता है। It facilitates problem solving skills and creativity तो ये जो है ना फैसिलिटेट हेल्प करता है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप करता है और creativity It leads to more relaxed atmosphere greater motivation and increase student talk तो <laughs> ये जो है ना, अब स्टूडेंट स्टूडेंट के साथ बैठ के जो है ना वो रिलैक्स हो जाते हैं रिलैक्स एटमॉस्फेयर फील करते हैं। उनके लिए यही ग्रेटर मोटिवेशन होती है और वो स्टूडेंट स्टूडेंट टॉक जो है ना वो उसमें इंक्रीज होती है स्टूडेंट का आपस में राब्ता बढ़ता है। It make student appreciate differences and diversity तो ये स्टूडेंट को इस काबिल बनाता है कि वो जो है ना अप्रिशिएट करें एक दूसरे को और उनके दरमियान जो डाइवर्सिटी है उसको ख़त्म करें। It remove damaging competition between and among students and creates competition among groups तो ये फिर जो है ना एक या दो स्टूडेंट के फॉर एग्जांपल कभी कभी होता है कि जो स्टूडेंट एक दूसरे के ख़िलाफ़ होते हैं उनको एक ग्रुप में डाल दिया जाता है। तो उन इससे उनके दरमियान जो कंपटीशन होता है स्टूडेंट्स के दरमियान वो ख़त्म होता है, बल्कि ग्रुप टू ग्रुप जो है ना वो कंपटीशन होता है। और ऐसा कंपटीशन जिससे लोग यानी स्टूडेंट एक दूसरे से जलते हैं या उस तरह का जो है ना वो कंसेप्ट ख़त्म हो जाता है। It builds empathy understanding and appreciating the point of view and feeling of other being considerate of others तो दूसरों को समझने की जो है ना सलाहियत आ जाती है, दूसरों के साथ जो है ना उनकी <coughs> साथ एडजस्ट करना, उनके उनके साथ हमदर्दी करना, इस तरह की फीलिंग्स आपके अंदर पैदा होती हैं। जब आप मिलजुल के काम करते हैं, जब एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं, फिर आप एक दूसरे को अप्रिशिएट भी करते हैं कि ठीक है हाँ ये इसने किया था। आपके अंदर जो है ना फिर मोटिवेशन और वो स्पिरिट पैदा होता है, ठीक है। It leads to equal and increased participation तो इसमें ये होता है कि सब इक्वल होते हैं और जो है ना हर एक का पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है।
क्योंकि कभी कभी जो होता है वो स्टूडेंट टीचर के सामने इतना बोल नहीं पाते तो वो फिर ग्रुप में अपना अपना आइडिया शेयर करते हैं तो वो पार्टिसिपेट करते हैं। <laughs> It creates the feeling that ये ऐसी फीलिंग्स जो है ना वो उजागर करता है क्रिएट करता है alone we are stuck in interaction we grow कि हम अकेले रहेंगे तो फंस जाएँगे और हम मिलजुल के काम करेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे। तो ऐसी जो है ना वो फीलिंग आती है। It prepare student for the interdependent team based work place of the twenty first century तो ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी में जो है ना टीम बेस्ड वर्क प्लेस पे बड़ा काम, बड़ा जो है ना इसको ज़ोर दिया गया है। तो इस तरह की जो है ना वो स्टूडेंट्स को प्रिपेयर करने में हेल्प करते हैं। अब कंपोनेंट्स क्या हैं सक्सेसफुल Cooperative Learning के? पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस तो वी इंस्टेड ऑफ मी तो जो है ना हम, यानी एक मैं मैं के बजाय हम इस्तेमाल करते हैं। A sense of working together for a common goal तो ये एक ऐसा काम है पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस के जो है ना एक सेंस डेवलप करना कि एक कॉमन गोल के लिए जो है ना मिलजुल के काम करना। Each member is affected by the actions of other group members तो एक मेंबर जो है ना वो सब वो भी इफ़ेक्ट होता है सब मेंबर के ग्रुप काम से, ठीक है। जो हर मेंबर का अपना अपना काम होगा, अपना अपना जो है ना वो आइडिया देगा तो इस तरह। You can not succeed unless unless they do तो जब तक बाकी काम नहीं करेंगे, एक बंदा कामयाब नहीं हो सकता, इसलिए सबको मिलजुल के काम करना पड़ता है। Their work benefits you and your work benefits them तो आपका काम आप अगर ज़्यादा करते हो तो उनको फ़ायदा होगा, उन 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 सब का भी मिल के आपको फ़ायदा होगा, कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। इंडिविजुअल अकाउंटेबिलिटी होगी। Whereby every team member feels in charge of their own and their teammates तो हर टीम मेंबर को लगेगा कि वो जो है ना इंचार्ज है, अपना भी और दूसरों का भी। Learning and makes an active contribution to the group तो वो फिर जो है ना एक्टिव कंट्रीब्यूशन करेगा ग्रुप में एवरी वन एफर्ट काउंट तो हर एक का अकाउंट जो है ना वो काउंट होगा, हर एक का एफर्ट जो भी एफर्ट जो भी मेहनत करेगा, जो भी वर्क करेगा, उसका काउंट होगा, उसका फिर शुमार किया जाएगा। फेस टू फेस इंटरेक्शन होगी। जिसमें लर्नर जो है वो एक्सप्लेन करेंगे आर्गू करेंगे, आपस में बहस करेंगे एलोबरेट करेंगे, ये वजाहत करेंगे और link current material with they have learn previously तो वो फिर जो है ना करंट मटेरियल को प्रीवियसली लर्न करेंगे, कुछ कहेंगे कि उस्ताद साहब ने ये कहा था लास्ट लेक्चर में, कुछ कहेंगे इसके बारे में सर ने ये कहा था। तो इस तरह उनके अपने इंटरेक्शन भी होगा और अपनी बहस भी होगी तो उनकी फिर स्किल्स भी इंप्रूव होंगी। कोलाबरेटिव स्किल्स तो फिर कोलाबरेट करना स्किल जो है ना सफिशिएंट इंटरपर्सनल सोशल स्किल्स तो इंटरपर्सनल जो स्किल्स हैं एक दूसरे के साथ बातचीत करने की सोशली जो है ना माशरे में involving and explicit teaching of appropriate leadership तो वो फिर एक मुनासिब लीडरशिप के लिए जो है ना वो ज़रूरी है। इसमें फिर कम्युनिकेशन उनमें कम्युनिकेट करने की, की जो है ना वो सलाहियत पैदा होगी। ट्रस्ट करना सीखेंगे और conflict resolution skills so that the team can function effectively तो टीम फिर जो है ना वो मिलजुल के जो है ना इफेक्टिवली काम करेगी जो बेनिफिशियल होगा।
ग्रुप प्रोसेसिंग अब ग्रुप प्रोसेसिंग जो है ना वो टीम रिफ्लेक्शन टीम की रिफ्लेक्शन आएगी टीम की फीलिंग आएगी कि मिलजुल के जो है ना जिस तरह एक टीम परफॉर्म करती है। Whereby the team periodically assess what they have learn तो उनको फिर पीरियडिकली जो है एक्सेस किया जाएगा असेस किया जाएगा कि वो उन्होंने क्या सीखा है, ठीक है। How well they are working together and how they might do better as a learning team तो फिर उनको जो जब असेस करेंगे, जब उनकी असेसमेंट होगी तो फिर जो है ना पता चलेगा कि वो कितना अच्छा उनने सीखा है, कितना अच्छा उन्होंने काम किया और कितना वो बेटर कर सकते हैं। अब when is group work not cooperative learning कब है ग्रुप वर्क कब है कि जब Cooperative Learning नहीं है। The need of a relatively low performing students are ignore उस वक्त जब कोई स्टूडेंट लो परफॉर्म करता है तो उसको जब आप इग्नोर करोगे तो वो फिर एक ग्रुप बन जाएगा Cooperative Learning नहीं बनेगी। Some gifted student carry carry along the others कुछ जो गिफ्टेड स्टूडेंट होते हैं वो आप कुछ जो है ना कैरी करते हैं जो अदर स्टूडेंट होते हैं उनको साथ, जो स्टूडेंट अच्छे होते हैं यानी लर्निंग करने में वो जो है ना वो बाकी को अपने साथ कैरी करते हैं। A group product earn a grade awarded to all students without regard to individual growth और पार्टिसिपेशन। तो <coughs> एक ग्रुप जो होगा ना वो सिर्फ इस चक्कर में होगा कि जो है ना वो ग्रेड हासिल किए जाएँ, कोई अवार्ड किया जाए कि दूसरों की या अपनी जो है ना एक इंडिविजुअल सिंगल बंदे की जो है ना उस पर पार्टिसिपेशन या ग्रोथ पे इतना फोकस नहीं होगा, इतना ख्याल नहीं होगा। वो सिर्फ अपने बारे में सोचेंगे कि ठीक है हम अवार्ड हासिल करें। The reward structure penalize group whose members include low achievers by failing to recognize improvement as an important contributor to team success. तो जो <coughs> ग्रुप रिवार्ड जो स्ट्रक्चर ऐसा होगा कि वो जो लो अचीवर्स होंगे, जो ऐसी इम्प्रूवमेंट करने में लो होंगे, वो फिर <coughs> इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूटर होंगे टीम की सक्सेस में। A group activity does not involve members in promotion of each other achievement. तो कोई ग्रुप एक्टिविटी जो है ना वो इन्वॉल्व नहीं होती मेंबर की promotion of each other achievement के एक दूसरे की। ग्रुप में जो है ना वो इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते कि एक दूसरे की प्रमोट करेंगे अचीवमेंट को। There is no instruction on how to work together effectively, how to evaluate effectiveness. तो ग्रुप में ऐसा नहीं होता कि वर्क टुगेदर करें और फिर जो है ना एक दूसरे के काम को इवालुएट करें और फिर इफेक्टिवनेस तक पहुँचे। हम्म, अब टीचर्स रोल क्या है इसमें? बिफोर द लेसन, तो लेसन से पहले जो है ना make sure the learning objectives are clear. तो टीचर को चाहिए कि जो है ना वो लेसन से पहले फिर जो है ना उनका ग्रुप बनाने से पहले उनको जो है ना एक क्लियर ऑब्जेक्टिव बताए लर्निंग के कि हमने ये करना है, ये हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये हमारे मकासद हैं, इस ग्रुप से इस टीम से हमने ये हासिल करना है, कोऑपरेट इस Cooperative Learning से हमने ये हासिल करना है। Decide on group size and membership. तो ग्रुप का साइज़ डिसाइड करने के एक ग्रुप में कितने बंदे होंगे, मेंबरशिप कौन कौन से मेंबर होंगे। Determine the material necessary for the group, और मटेरियल डिटरमिन करेंगे जो है ना आपको कौन कौन सी चीज़ें चाहिए होंगी।
फिर है डेवलपिंग स्टूडेंट सोशल स्किल तो स्टूडेंट की जो है ना सोशल स्किल डेवलप करें। Set rules for cooperating ensure that they are implemented such as तो कुछ रूल जो है ना वो सेट करें Cooperative Learning के लिए और फिर उसको यकीनी बनाएँ कि जो है ना वो इम्प्लीमेंट हो रहे हैं, उन पर काम हो रहा है। Work quietly together on team assignment तो खामोशी के साथ काम करें, क्लियर काम करें, एक टीम असाइनमेंट पे एक असाइनमेंट दें उन्हें, फिर ask for explanation not answers उनको फिर कहें कि उस पर वजाहत दें, सिर्फ जवाब नहीं, ठीक है। Listen carefully to team mates question तो एक दूसरे के जो है ना क्वेश्चन को केयरफुली सुनें। फिर ask team mates for help if you need it तो अगर आपको मदद की ज़रूरत पड़े तो फिर आप दूसरे अपने दोस्त से अपने साथी से कहें कि वो आपकी मदद करे, एक दूसरे की मदद करें। Help each other stay on task तो एक दूसरे का मदद करें टास्क पे रह के, टास्क जो है ना वो उसके कि मुझे यार ये समझ नहीं आ रही तो ये समझो इस तरह। Ask the teacher for help अगर टीचर की हेल्प चाहिए तो टीचर से हेल्प करें। If you asked everyone on your team and discover they can not help अगर आप टीम में कहते हो <laughs> किसी को कि हेल्प करो या तो अगर टीम में से कोई आपकी हेल्प नहीं करता तो फिर आप टीचर से कहेंगे सर मेरी हेल्प करें। अब establish good team work in which तो जो है फिर इस्टेब्लिश करें गुड टीम वर्क। क्या आप करें, team members are facing each other, desk or chairs are close to each other तो फिर टीम मेंबर्स ऐसे हों कि वो एक दूसरे के आमने सामने बैठे हों, ऐसे डेस्क हों या चेयर्स लगी हुई हों जो एक दूसरे के पास, यानी एक टीम एक पास ही बैठी हुई हो, एक ही जगह बैठी हो, उनके ये आमने सामने हों। Team members have all material ready तो उनका पास जो जो मटेरियल चाहिए वो पहले से तैयार हो, रेडी हो। Team members are taking turns तो वो टर्न लें एक दूसरे की अपनी अपनी बारी का इंतज़ार करें और फिर अपनी अपनी बारी पे <laughs> ये जो है वो जो भी काम है वो करें और उसको एक्सप्लेन करें। Every team member is working hard तो हर टीम मेंबर को चाहिए कि वो काम करे, वर्क हार्ड करें, उनको इस तरह प्रिपेयर करें। Team members are listening to each other team members ऐसे हों कि वो एक दूसरे की सुन रहे हों, ये एक नहीं है, ऐसा नहीं है कि एक डोमिनेट कर रहा हो या दूसरे को डरा धमका रहा हो, ऐसा नहीं। Team members are using twelve inch voices तो टीम मेंबर जो है ना वो यूज़ करें ट्वेल्व इंच वॉइसेस की, इतनी ज़्यादा वॉइस भी ना हो कि दूसरों तक पहुँचे और इतनी कम भी ना हो कि अपनी टीम मेंबर तक भी ना पहुँचे। Team members are asking will you please explain तो टीम मेंबर जो है ना वो पूछें एक दूसरे के क्या विल यू प्लीज़ एक्सप्लेन के तुम मेरे लिए एक्सप्लेन कर सकते हो। Team members are saying it is your own तो वो फिर जो है ना इस तरह कहें कि ये आपकी है, आपकी बारी है, अब आप करो इस तरह। Team members are saying let's see if each of us know this कि अगर हम में से कोई जानता है तो फिर ये है। तो इस तरह जो है ना वो टीम मेंबर्स वर्क करें। अब ये है टीम वर्क स्किल्स, जो फंक्शनल स्किल हैं, फॉर्मेटिंग फार्मुलेटिंग स्किल्स हैं, फॉर्मेंटिंग स्किल्स हैं और फार्मिंग स्किल्स, चार किस्म की है स्किल। अब cooperative learning structure and techniques हैं तो जो Cooperative Learning सबसे पहली टेक्निक है वो है जिगसॉ, फिर <coughs> थ्री स्टेप इंटरव्यू, फिर राउंड टेबल, फिर फोकस लिसनिंग है, then structure problem solving, one minute papers, paired annotations, Team expectations, double entry journal, uncommon commonalities, guided reciprocal peer questioning और स्ट्रक्चर लर्निंग टीम वर्क। अब जिगसा मेथड क्या, often used with narrative material, तो ये मोस्टली जो है ना नैरेटिव देखा जाता है मटेरियल के साथ। Each team member is responsible for learning specific part of a topic. तो हर टीम मेंबर जो है ना वो उस टास्क का एक स्पेसिफिक पार्ट जो है ना वो तैयार करता है, लर्न करता है। After meeting member of other groups who are expert in the same part. तो मीटिंग के बाद पता चलता है कि कौन जो है ना, कौन से स्टूडेंट जो है ना एक ही पार्ट में एक्सपर्ट हैं। The expert return to their own groups and present their findings and teach them to other group members. Team members then are quizzed on all topic. तो फिर जो है ना देखा जाता है तो वो फिर ये जो ग्रुप मेंबर हैं जब वो इकट्ठे होते हैं तो वो देखते हैं कि कौन किस टॉपिक में जो है ना वो एक्सपर्ट है। फिर जब वो अपने ग्रुप में जाते हैं तो फिर वो अपनी जो तलाश की होती हैं चीज़ें उन्हें वो प्रेजेंट करते हैं और फिर जो है ना उन अपने ग्रुप मेंबर्स को टीच करते हैं और फिर जो टीम मेंबर्स हैं उनको जो है ना वो क्विज़ किया जाता है ऑल टॉपिक पे, सवाल पूछे जाते हैं, क्वेश्चन किए जाते हैं। Think pair share, think pair share में यानी यह है कि अपनी शेयरिंग जो है ना वो करना अपने थिंक थिंकिंग को। Student spend a few minute thinking individually about a solution to a problem posed by the teacher. तो टीचर एक प्रॉब्लम देता है, स्टूडेंट उस पर जो है ना कुछ मिनट्स के लिए सोचते हैं, तो फिर देन डिस्कस देयर आइडियाज़, फिर वो अपने आइडियाज़ डिस्कस करते हैं before peer sharing their ideas with the whole group. Whole group के साथ जो है ना वो डिस्कस करने से पहले जो है ना वो अपने आइडिया शेयर करते हैं। फिर numbered heads together, a team of four is establish. तो एक टीम में चार मेंबर होते हैं, each member is given a number of one two three four. तो हर मेंबर को जो है ना वो नंबर दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल चार हैं तो एक कोई एक दो तीन चार। Question are asked and group work together. तो सवाल जो है ना उनसे पूछे जाते हैं और वो ग्रुप जो है ना काम करता है मिलजुल के। Teacher calls out a number two and each two is asked to give the answer. तो फिर टीचर जो है ना वो कहता है कि नंबर टू जो है ना वो इस क्वेश्चन का आंसर करेगा, तो वो फिर जो है ना सारे ग्रुप के जो नंबर टू होते हैं वो खड़े होके देते हैं। राउंड रॉबिन ब्रेनस्टॉर्मिंग। तो ग्रुप जो अपॉइंट होता है one member as the recorder, तो वन मेंबर जो होता है वो रिकॉर्ड रखता है। A question is posed with many answer and students are given time to think about answer. तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है जिसको जो है ना जिसके बहुत से आंसर्स होते हैं, तो स्टूडेंट्स को फिर जो है ना सोचने का टाइम दिया जाता है और फिर वो उनसे आंसर के बारे में पूछा जाता है। After the think time, think time ख़त्म होने के बाद member of the team share responses with other another round robin style. तो राउंड रॉबिन स्टाइल में जो है ना वो फिर अपने टीम शेयर जो है ना वो रिस्पॉन्सेज शेयर करते हैं। The recorder write down the answer of the group member. तो जो रिकॉर्ड करने वाला बंदा होता है वो फिर उनका उनके आंसर रिकॉर्ड करता है। The person next to the recorder starts and each person in the group in order gives an answer until time is called. तो जब तक फिर टाइम कॉल्ड होता है तब तक रिकॉर्डर रिकॉर्ड करता है, तो वो फिर हर पर्सन जवाब देता रहता है। अब group investigate investigations are structure to emphasize higher order thinking skills such as analysis and evaluation. तो ग्रुप को ऐसे स्ट्रक्चर किया जाता है कि उसमें फिर जो है ना एनालिसिस और इवालुएशन भी की जा सके। Student work to produce a group project, तो स्टूडेंट जो है ना एक ग्रुप प्रोजेक्ट बनाते हैं which they may have a hand in selecting, तो जिसमें उनका भी हाथ होता है कि वो सिलेक्ट करें, तो वो फिर उस पर जो है ना ग्रुप इन्वेस्टिगेशन होती है कि वो उन्हें वाक़या में इवालुएट करते हैं कि एनालिसिस करते हैं। फिर circle the sage, circle the sage यानी जो सेज का मतलब होता है अक्लमंद। The teacher may ask who in the class was able to solve a difficult question. तो सवाल टीचर सबसे पहले पूछता है कि ये मुश्किल सवाल क्लास में कौन सॉल्व कर सकता है। दो स्टूडेंट जो लायक होते हैं यानी जो ज़ाहिन होते हैं, the sages stand and spread out in the classroom, तो वो फिर जो है ना खड़े हो जाते हैं और क्लास में फिर जो है ना इधर उधर फैल जाते हैं। The teacher then has the rest of the classmates each surround a sage, तो फिर हर एक के जो है ना इर्द गिर्द टीचर जो बाकी जो नहीं कर पाते उनको फैला देते हैं। With no two members of the same team going to the same sage, तो <coughs> दो जो है ना वो उस सवाल को सॉल्व करने वाले एक टीम में नहीं जाएंगे। The sage explain what they know while classmate listen ask question and take notes. तो वो फिर जो है ना जो ज़ाहिन लड़का होता है जो वो सवाल कर पाता है वो फिर उन क्लासमेट को सुनता है उनके क्वेश्चन और फिर उनकी नोट्स करता है। All student then turn to their teams, तो वो फिर तमाम स्टूडेंट्स अपनी टीम को रिटर्न हो जाते हैं। Each in turn explain what they learn, तो फिर वो बताते हैं कि उन्होंने क्या सीखा है। अब राउंड टेबल क्या होता है? Round table structures can be used to brainstorm ideas and to generate in large number of responses to a single question or a group of question. तो राउंड टेबल जो स्ट्रक्चर होता है वो यूज़ किया जाता है कि आइडिया को ब्रेनस्टॉर्म किया जाए और जनरेट किया जाए एक रिस्पॉन्स एक सिंगल क्वेश्चन का या, या फिर ग्रुप ऑफ क्वेश्चन का, ताकि जो है ना एक राउंड टेबल में बैठ के फिर फैकल्टी पोजेस क्वेश्चन, तो फैकल्टी जो है ना वो क्वेश्चन देती है। One piece of paper and pen per group, तो हर ग्रुप को सिर्फ एक ही पेपर और एक ही पेन दिया जाता है। First student write one response and says it out loud, तो पहला स्टूडेंट जो है ना वो अपना रिस्पॉन्स लिखेगा, अपना जवाब लिखेगा और फिर उसको जो है ना ऊंची आवाज़ में पढ़ेगा। फर्स्ट स्टूडेंट पासेस पेपर, फिर वो अगले को दे देगा। स्टूडेंट्स सेकंड स्टूडेंट राइट, वो <laughs> दूसरा लिखेगा। Continues around group until time elapses, तो ग्रुप में वो चलता रहेगा जब तक टाइम ख़त्म होता। Student may say pass at any time, तो स्टूडेंट जो है ना वो हर वक्त ये कह सकता है कि पास नेक्स्ट को देते हुए group start when time is called, तो जब कहा जाएगा कि टाइम एंड हो गया तब जो है ना वो ग्रुप स्टार्ट हो जाएगा, ग्रुप जो है वो स्टॉप कर देगा। अब फोकस लिसनिंग क्या होती है? यानी गौर से सुनो। Focus listening can be used as brainstorming technique or a technique to generate description and definition for concept तो ये फोकस लिसनिंग जो है ना, ये एक टेक्निक है जो ब्राम्स या ब्रेन स्टॉर्मिंग टेक्निक है या एक टेक्निक है जो जनरेट करती है डिस्क्रिप्शन और डेफिनेशन जो है ना कंसेप्ट के लिए। Focus listening ask the students to generate words to define or describe something तो फोकस लिसनिंग जो है ना वो स्टूडेंट से पूछी जाती है ताकि जो है ना उनमें जनरेट किया जाए वर्ड या डेफिनेशन या कुछ चीज़ें जो है ना उनकी डिस्क्राइब करना, उनकी description. One student have completed this activity जब स्टूडेंट जो है ना फोकस लिसनिंग की एक्टिविटी को कंप्लीट कर लेते हैं you can use these list to facilitate group and class discussion तो फिर जो है ना आप <coughs> उस एक्टिविटी को करो, वो कंप्लीट कर लेते हैं तो आप उन लिस्ट को जो है ना वो दूसरे स्टूडेंट्स को देते हैं ताकि वो क्लास डिस्कशन में करें और उसको हेल्प करें बाकियों को भी। ये होती है फोकस लिसनिंग के, उसमें आपको <coughs> कोई डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन वगैरह दी जाती है तो वो फिर स्टूडेंट जो है ना वो एक्टिविटी करते हैं। स्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम सॉल्विंग तो स्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है ना वो यूज़ किए जाते हैं in conjunction with several other cooperative learning structure तो जो है ना स्ट्रक्चर प्रॉब्लम सॉल्विंग की टेक्निक यूज़ की जाती है जिसमें जो है ना बहुत से कंजक्शन किए जाते हैं ताकि जो है ना several other cooperative learning structure बनाया जाए। Have the participant brainstorms or select a problem for them to consider तो इसमें क्या होता है कि जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो खुद जो है ना एक प्रॉब्लम को सिलेक्ट करते हैं और अपने लिए कंसीडर करते हैं। Assign numbers to members of each group her group में जो है ना डिफरेंट मेंबर रखे जाते हैं। Have each number of the group be different number or तो हर ग्रुप के मेंबर को डिफरेंट ग्रुप या नंबर दिया जाता है। Discuss task as a group तो जो टास्क होगा वो एज अ ग्रुप फिर डिस्कस करें। Each participant should be prepare to respond तो हर पार्टिसिपेंट जो है ना ग्रुप का उसको प्रिपेयर होना चाहिए, वो तैयार होना चाहिए जवाब देने के लिए। Each member of the group needs to understand the response level response well enough to give the response with no help from the other members of the group तो हर ग्रुप मेंबर को ये पता होना चाहिए कि उसने कितना रिस्पॉन्स देना है, कैसा रिस्पॉन्स देना है, बगैर किसी की हेल्प लिए। फिर ask an individual from each group to respond call on the individual by number तो नंबर के साथ जिस तरह पहले टू वन टू थ्री वाली वो टेक्निक बताई थी कि टू नंबर तो आर ईच जो टू होगा वो डिफाइन करेगा। तो इस तरह जो है ना वो फिर पूछा जाएगा इंडिविजुअल से तो वो रिस्पॉन्स करेंगे और नंबर के साथ उनको बुलाया जाएगा। अब वन मिनट पेपर क्या होता है? Ask ask students to comment on the following question तो कुछ क्वेश्चन होंगे उनको जो है ना उन पे कहें स्टूडेंट्स को कि कमेंट करें इन पे। Give them one minute and time them तो जो है ना स्टूडेंट्स को एक मिनट का टाइम दें। This activities focus them on the content and can also provide feedback to you as a teacher तो <laughs> वो फिर जो है ना और इस एक्टिविटी में जो है ना उनसे कहेंगे वो कंटेंट पे फोकस करें और जो है ना फिर आपको फीडबैक दें आप as a teacher role act करें। What was the most important or useful thing you learn today तो फिर जो है ना इन सवाल, ये सवाल हैं जी कि क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आज आपने सीखी है? What two important question do you still have what remains unclear तो कौन से वो दो अहम सवाल हैं जो अभी तक क्लियर नहीं हुए? What would you like to know more about तो आप क्या मज़ीद जानना चाहते हैं? Structure learning team group roles तो when putting together group जब आप ग्रुप इकट्ठे करते हैं you may want to consider assigning तो आप असाइन uh, करते हैं स्टूडेंट्स को their roles for the group group में जो है ना उनका असाइन रोल असाइन करते हैं स्टूडेंट may also rotate group roles depending on the activity तो स्टूडेंट जो है ना वो अपने रोल चेंज भी कर सकते हैं, एक दूसरे को वो दोबारा एक लीडर बनाया तो वो लीडर दोबारा आगे नेक्स्ट वो रोल जो है ना किसी और को दे सकता है। Potential group roles and their function include तो वो पोटेंशियल ग्रुप रोल्स के जो है ना ग्रुप पोटेंशियल के हिसाब से ग्रुप में जो रोल दिए जाते हैं वो उनके फ़ंक्शन भी फिर इंक्लूड होते हैं। जैसे कि लीडर है तो लीडर रिस्पॉन्स होता है for the keeping the group on the assigned task at hand. तो वो जो है ना इस बात पे जो है ना स्टूडेंट्स को कहता है कि जो है ना जो टास्क हमें मिला है उस पर अटैच रहो, उस पर ही फोकस करो। ही या ही जो है ना वो also make sure that all members of the group have an opportunity to participate. तो जो लीडर होता है वो मेक श्योर करता है कि जो है ना तमाम मेंबर्स को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल रही है पार्टिसिपेट करने की। Learn and have the respect of their team members. तो वो फिर जो है ना <coughs> कहता है कि सीखें और जो है ना एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। The leaders may also want to check to make sure that all of the group members have mastered the learning points of a group exercise. तो वो जो होता है लीडर वो मेक श्योर करता है कि जो है ना वो बाकी मेंबर भी जो है ना वो सीख रहे हैं और पॉइंट की जो है ना अच्छे से एक्सरसाइज कर रहे हैं। अब रिकॉर्डर वही जो रिकॉर्डर था वो रिकॉर्डर पिक किया जाता है ताकि मेंटेन की जाए ग्रुप्स की फाइल्स और folders on a daily basis and keeps record of all group activities including the material contributed by each group members. तो जो है ना वो एक रिकॉर्डर रखा जाता है जो रिकॉर्ड रखता है कि जो है ना ग्रुप में आज क्या काम हुआ है, रोज़ के हिसाब से, डेली के रूटीन के हिसाब से कि किस बंदे ने कितना काम किया, किस बंदे की कौन सी फाइल है, वो फाइल्स वगैरह को, फोल्डर वगैरह को सबको संभाल के रखता है। The recorder write of the solution to problem for the group to use as notes or to submit to the instruction. तो <coughs> जो राइटर जब वो लिखता है, जो सोल्यूशंस लिखता है प्रॉब्लम के पूरे ग्रुप के ग्रुप के लिए, ताकि वो जो नोट्स वगैरह हैं वो फिर इंस्ट्रक्टर को जो है वो जो टीचर को जाके सबमिट करेगा। The recorder may also prepare presentation material when the group makes oral presentation to the class. तो रिकॉर्डर जो है ना वो फिर प्रेजेंटेशन में बनाता है कि जब ग्रुप जो है ना वो प्रेजेंट करेगा तो ओरल प्रेजेंटेशन के लिए जो है ना वो मटेरियल भी इकट्ठा करता है सब, क्योंकि सबको कुछ उसी के पास होता है।
अब जो रिपोर्टर होता है, रिपोर्ट करने वाला, the reporter gives oral response to the class about the group activities or conclusion. तो जो रिपोर्टर होता है वो रिपोर्ट करता है, ज़बानी यानी रिस्पॉन्स देता है, पूरी क्लास को बताता है कि जो है ना ग्रुप ने आज कौन सी एक्टिविटी की और उसकी कंक्लूजन, उसके नताइज क्या थे। फिर मोनीटर एक बनाया जाता है, मोनीटर रिस्पॉन्सिबल होता है जी के ग्रुप का जो work area is left the way it was found and act as a time keeper for time timed activities. तो मॉनिटर जो है वो मॉनिटर करता है कि टाइम पे एक्टिविटीज़ हुई हैं, कौन सी एक्टिविटीज़ हुई हैं, वो शेयर करता है, वो एक्ट करता है, वो टीम टाइम कीपर होता है, वो टाइम को जो है ना वो साथ लेके चलता है कि कितना टाइम रहता है, कितना हो गया है, किस टाइम में कितना काम हुआ है। फिर एक वाइल्ड कार्ड होता है जो एंट्री करता है। Wild card act as an assistant to the group leader. तो वाइल्ड कार्ड जो होता है वो ग्रुप लीडर का जो है ना असिस्टेंट काम करता है और assume the role of any member that may be missing. तो वो फिर जो है ना अज्यूम किया जाता है कि वो उस मेंबर का रोल अदा करता है जो मेंबर मिस होता है या कोई एबसेंट होता है। अब send a problem. Each member of group generates a problem and writes it down on a card. तो हर जो मेंबर है ग्रुप का वो एक प्रॉब्लम जनरेट करता है और फिर उस प्रॉब्लम को कार्ड पे लिखता है। Each member of the group then ask the question to the other members. तो फिर जो है ना वो उस प्रॉब्लम के रिलेटेड जो है ना तमाम मेंबर से वो क्वेश्चन करता है। If the question can be answered and all member of the group agree on the answer then that answer is written on the back of the card. If there is no consensus on the answer the question is revise so that an answer can be agreed upon. तो अगर क्वेश्चन आंसर जो है ना वो मिल जाए, अप्रोप्रिएट आंसर मिल जाए, सेटिस्फिक्शन हो जाए, तो फिर उस आंसर को कार्ड पे लिख लेते हैं, उस सवाल के पीछे वाले कार्ड पे, बैक साइड पे। लेकिन अगर जो है ना वो रजामंदी ना हो तो फिर क्या होता है कि फिर जो है ना क्वेश्चन को रिवाइज किया जाता है और एक आंसर दिया जाता है जिस पे सारे एग्री हो जाते हैं। The group puts a Q on the side of the card with question on it. तो जो है ना कार्ड के एक साइड पे क्यू एक जो है ना क्वेश्चन पुट पुट किया जाता है एंड एन ए यानी answer on the side of the card with an answer on it. तो क्यू जो है ना उस उस साइड पे क्वेश्चन होगा, ए वाली साइड पे आंसर होगा। Each group sends its question card to another group. तो फिर जो है ना वो एक दूसरे के साथ जो है ना शेयर चेंज करेंगे, एक्सचेंज करेंगे, यानी या एक दूसरे को सेंड करेंगे, भेजेंगे। Each group member takes one question from the stack of question and reads one question at a time uh, to the group. After reading the first question the group discusses it. तो हर ग्रुप मेंबर जो है ना वो हर वो क्वेश्चन एक क्वेश्चन हासिल करेगा, एक जो है ना स्टैक एक तय से, और फिर उसको रीड करेगा और फिर जो है ना उसको time to the group, group में जो है ना वो करेगा, एक्सप्लेन करेगा। तो रीडिंग क्वेश्चन रीड करने के बाद जो है ना ग्रुप उस पर डिस्कस करेगा। If the group agrees on the answer, अगर ग्रुप जो है ना उस क्वेश्चन के आंसर पे एग्री हो जाता है, फिर जो है ना कार्ड के दूसरी साइड पर लिखते हैं और वो उस पर एग्री हो जाते हैं और फर्स्ट ग्रुप का वो आंसर बन जाता है।
अब value line one way to form heterogeneous group is to use a value line तो हीट्रोजीनियस यानी मुख्तलिफ जो है ना लोगों का ग्रुप जो बना, बनता है। <coughs> हीट्रो का मतलब होता है डिफरेंट तो फिर जो है ना वो उसमें एक वैल्यू लाइन यूज़ की जाती है। Present an issue or topic to the group and ask each member to determine how they feel about the issue तो फिर जो है ना एक प्रॉब्लम या टॉपिक दिया जाता है प्रेजेंट किया जाता है और कहा जाता है कि हर मेंबर जो है ना डिटरमिन करे कि उसके बारे में वो क्या फील करता है। तो फिर उसको स्केल किया जाता है वन टू टेन कि कैसे जो है ना उसके स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट है या डिस एग्रीमेंट है, वो एग्री करता है डिस एग्री करता है इस तरह। From form a rank order line and number the participants from one up तो फिर जो है ना एक रैंक ऑर्डर बनाया जाता है तो उसमें पार्टिसिपेंट को नंबर दिया जाता है वन टू टेन के, ये वन टू थ्री फोर तो स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट और नॉन एग्रीमेंट के बेस पे। फिर from your group of four by pulling one person from each end of the value line and two people from the middle of the group. तो जो है ना, दो चार लोगों में से दो साइड वाले हो गए, दो सेंटर वाले हो गए, मिडल वाले। तो for example if you had अगर ट्वेंटी पीपल हैं ग्रुप में तो one group might consist of person one ten eleven twenty यानी आपने उनको चार नंबर देने हैं तो वो फिर ट्वेंटी समझ लें हो जाएँगे, ठीक है। टीम एक्सपेक्टेशंस आप क्या होती हैं? Some of the common fears about working with groups include student fears that each member will not pull their weight as a part of the group. तो ये होगा कि कॉमन जो डर होता है, जो फेयर्स होते हैं वर्किंग ग्रुप के साथ करने में, उसमें ये स्टूडेंट्स का फेयर ये होता है कि हर मेंबर जो है ना वो पुल करता है as a their weight as a part of the group, part of group group का यानी वो पार्ट है। स्टूडेंट are scared, student डरे हुए होते हैं that their grade will be lower as a result of the group learning. तो इसमें स्टूडेंट ये डरे हुए होते हैं कि ग्रुप काम करेंगे, अगर काम अच्छा नहीं हुआ तो हो सकता है मैं पूरा एफर्ट करूँ, उसकी जो है ना गलती हो तो फिर जो है ना पूरा नहीं होगा। लर्निंग they to individuality, इस वजह से वो जो है ना <coughs> एक कहते हैं कि मैं अकेला ज़्यादा मेहनत कर सकता हूँ जी, मैं ग्रुप नहीं बनाना चाहता इस वजह से, क्योंकि मैं मेहनती हूँ तो बाकी मेहनत नहीं करेंगे तो मेरे ग्रेड भी कम हो गए। One way to address this issue is to use a group activity to allow the group to outline acceptable group behaviour. तो इसके लिए जो है ना एड्रेस करना चाहिए इस इशू को और ग्रुप वालों को गाइडलाइन करना चाहिए कि ये ग्रुप का बिहेवियर जो होगा वो एक्सेप्टेबल होगा और हर एक को जो है ना इक्वल पार्टिसिपेंट्स का मौका मिलेगा। Put together a form and ask groups to first list behaviour expectation they expect from each individual, each pair and as a group as a whole. तो फिर जो है ना इसमें क्या किया जाए, उन सबको इकट्ठा किया जाए और कहा जाए कि पहले एक लिस्ट बनाए बिहेवियर्स की जो है ना, तो और कि वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं एक दूसरे से कि किसको कितना जो है ना वो पार्टिसिपेट करना चाहिए ग्रुप में और वो क्या तवक्को रखते हैं कि कौन सा कितना पार्टिसिपेट करेगा, तो जो ग्रुप के हैं मकासद वो ऑब्जेक्टिव्स वो जो है अचीव हो जाएंगे। अब डबल एंट्री जर्नल क्या होता है? The double entry journal can be used as a way for student to take notes on articles and other resources they read in preparation for class discussion. तो डबल एंट्री जो जर्नल है उसको स्टूडेंट जो है ना एज अ वे इस्तेमाल करते हैं, जिसमें जो क्या करते हैं टेक्स नोट्स बनाते हैं या आर्टिकल्स दूसरे रिसोर्सेज से लेते हैं, ताकि वो जो प्रिपरेशन कर सकें क्लास में डिस्कशन करने के लिए, कि क्लास में डिस्कस करने के लिए स्टूडेंट जो है वो किसी जर्नल या किसी अखबार से जो है ना वो डाटा लेते हैं, प्रिपेयर करते हैं ख़ुद को, ताकि क्लास में वो डिस्कस कर सकें इस किसी टॉपिक पे। Student read and reflect on the assigned readings, तो वो स्टूडेंट जो है ना वो फिर उसको पढ़ते हैं और फिर जो है ना उसको पढ़ने के बाद उसमें से जो निकालते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं जो चीज़ें, वो फिर आगे असाइन जो रीडिंग उन्हें दी जाती है कि इस टॉपिक पे आपने बोलना है, वो फिर उस पर असाइन करते हैं reading. Student prepare the double entry journal, student जो है ना वो डबल एंट्री जर्नल प्रिपेयर तैयार करते हैं, लिसनिंग करते हैं critical point of the reading, तो रीडिंग के फिर जो है ना वो क्रिटिकल पॉइंट जो होते हैं वो क्रिटिक करते हैं। Any responses to the readings in journal or specific critical point, तो वो फिर जो है ना रिस्पॉन्स देते हैं उस रीडिंग का जो रीडिंग वो करते हैं जर्नल में से, और फिर जो है ना स्पेसिफिक क्रिटिकल, पहले वो जर्नल देते हैं फिर वो स्पेसिफिक क्रिटिकल पॉइंट देते हैं एज अ होल, फिर जो है ना वो स्पेसिफिक उस पॉइंट के रिलेटेड देते हैं। Student bring their journal notes to class, student जो है ना वो फिर अपने जर्नल जो नोट उनने डबल जर्नल जो नोट तैयार किए होते हैं, यानी वो मिक्स करके क्रिटिक करके फिर वो क्लास में भी साथ लाते हैं। गाइडेड रेसिप्रोकल पीर क्वेश्चनिंग, तो the goal of this activity is to generate discussion among student groups about a specific topic or content area. तो जो गाइडेड रेसिप्रोकल पीर क्वेश्चनिंग होता है, इसका मकसद ये होता है कि डिस्कशन जो स्टूडेंट्स की है वो एक ही टॉपिक पे जो है ना वो उसके अराउंड हो, एक ही टॉपिक के इर्द गिर्द हो, स्टूडेंट में आपस में जो है ना डिस्कशन जनरेट हो, एक एक्टिविटी हो जिसमें वो एक ही टॉपिक पे फोकस करें। Faculty conducts a brief ten to five minute fifteen minutes lecture on a topic or content area. तो फैकल्टी जो है ना कोई कंटेंट देती है, जो स्कूल की खैर स्टाफ होता है, तो वो फिर कंटेंट देते हैं या टॉपिक देता है जिस पे जो है ना उस ग्रुप को पंद्रह दस से पंद्रह मिनट जो है ना वो लेक्चर देना होता है। Faculty may assign a reading or on written assignment as well. तो फैकल्टी जो है ना वो ये भी दे सकती है कि कोई रीडिंग असाइन कर सकती है कि ये रीडिंग करके करें, या फिर कोई रिटन असाइनमेंट भी दे सकती है। अब इंस्ट्रक्टर क्या करता है, इंस्ट्रक्टर करता है जी कि then gives the student a set of generic question stems. तो जो इंस्ट्रक्टर होता है वो कुछ जो है ना जेनेरिक क्वेश्चन देता है जिसके ऊपर जो है ना स्टूडेंट्स ने काम करना होता है, और उसके रिलेटेड जो है ना वो एक स्टेटमेंट होती है, उस स्टेटमेंट के रिलेटेड क्वेश्चन देता है, उस क्वेश्चन को जो है ना स्टूडेंट्स ने उनके आंसरिंग करनी होती है और दस से पंद्रह मिनट में उस पर लेक्चर देना होता है। Student work individually to write their own question based on the material being covered. तो स्टूडेंट जो है ना इसमें इनफरादी तौर पर अकेले अकेले काम करते हैं और अपने अपने क्वेश्चन के आंसर लिखते हैं, जो जो उन तक मटेरियल होता है, जहाँ जहाँ तक वो उनकी अप्रोच होती है वहाँ से वो मटेरियल हासिल करके उस पर <coughs> रिस्पॉन्स करते हैं, उसके आंसर करते हैं। Student do not have to be able to answer the question they pose. तो स्टूडेंट जो है ना वो मोस्टली इस काबिल तो नहीं होते कि वो उसका आंसर कर सकें क्वेश्चन का। This activities is design to force Student to think about ideas relevant to the content area तो स्टूडेंट को इस एक्टिविटी का मकसद ये होता है कि उनको इस काबिल बनाया जाए कि वो उस कंटेंट एरिया के रिलेटेड जो हैं वो सोचें और रेलिवेंट आइडियाज़ दें relevant student should use as many question stems as possible तो स्टूडेंट जो है ना, ये जितना चाहें वो क्वेश्चन उसके रिलेटेड जो है ना वो पॉसिबल बना सकते हैं। Grouped into learning teams each student offers a question for discussion using the different stems तो हर स्टूडेंट को पूरा पार्टिसिपेशन का मौका दिया जाता है और वो अपनी मर्ज़ी से क्वेश्चन कर सकता है और उस पर अपने आंसर हासिल कर सकता है, दूसरों से आंसर ले सकता है। अब सैंपल क्वेश्चन स्टेम्स क्या होंगे? What if कि अगर है, क्या ये होगा, अगर क्या, अगर ऐसा हो सकता है how does effect ये कैसे इफ़ेक्ट करता है what is a new example of explain why वजाहत करो क्यों, फिर हाउ इस तरह के what why हो क्यों तो इस तरह के क्यों सिमिलर हैं वीकनेस और स्ट्रेंथ क्या है what is the best and why कि क्या बेस्ट है और क्यों, ये इस तरह के जो है ना वो सैंपल स्टेम क्वेश्चन होंगे।